नमस्कार दोस्तों, BR07 News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दर्भंगा एरपोर्ट लगतार अपनी काम्याबी का पर्चम लहरा रहा है। उम्मिस से बढ़कर और सफलताओं की सीरिया चड़कर सबसे आगे दिख रहा है। यहार लगतार अने एरपोर्ट को पीछे छोड़ते हुए, दर्भंगा एरपोर्ट दिख के अने राजयों तक जोरने में सफलता हासिल कर रहा है। इसी बीच जब दर्भंगा एरपोर्ट पर पहली वार इंडीगो आनी बाली है, मगर उससे पहले इंडीगो ने फ्लाइट बुकिंग को लेकर विभिन जगों की बुकिंग सुरू कर दी है। जिसमें आप दर्भंगा एरपोर्ट से इंडीगो चार जगों पर फ्लाइट की सेवा देने वाली है। दर्भंगा एरपोर्ट से जो फ्लाइट कनेक्टिंग फ्लाइट होगी उन जगों की बात करें तो उनमें इंदौर, गोहाटी, राची और अगर तल्ला है। वही हम इंदौर की बात करें तो यहां हैदराबाद होते हुए इंदौर तक पहुचेगी यानि कि यहां कनेक्टिंग फ्लाइट है। वही हम बाकी तिन सहरों की बात करें तो राची अगर तल्ला और गोहाटी कलकता होते हुए पहुचेगी। तो दोस्तो आगे भी इसी तरह इंडीगो और स्पाइस जेट द्वारा विभिन सहरों तक फ्लाइटों को जोरा जाएगा और यहां अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वारे दिनों में डाइरेक्ट फ्लाइट की भी सुभधा दी जाएगी वही हम आपको बता दे कि दर्वंगा एरपोर्ट मितलावासियों की आनबान सान और उम्मित से ज्यादा मितलावासियों ने दर्वंगा एरपोर्ट की सब वलता में अपनी अहम भूमिका निभाई है तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें दरफंगा एरपोर्ट से जुड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें तब तक के लिए गुड़ बाई अब आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में थन्यवाद